इस लेक्चर के अंदर हम variance को डिस्कस कर रहे हैं, which is another part of, uh, another type of dispersion या स्प्रेड या variability of the data set, जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है टू थिंक अबाउट कि डेटा कितना फैला हुआ है। यानी कि अगर आप डेटा का डांस चेक करें अराउंड द सेंटर तो वो कितनी दूर दूर तक जा रहे हैं, ठीक है। सो उसको हम देखते हैं and then we will move on to other topic. Let's see variance होता क्या है। variance को अगर हम देखें, मैं यहाँ पे एक छोटा सा टेक्स्ट पेस्ट करता हूँ पहले, अब इसको मैं समझाता हूँ आपको कि ये होता क्या है। Variance in statistics is like unsung melody in the symphony of data analysis. ये एक ऐसी मेलोडी है जिसको, मेलोडी क्या होता है, जो अनसंग मेलोडी जिसके बारे में कोई भी जानता नहीं है या इसको ज़्यादा वैल्यू नहीं देता। रीज़न क्या है कि लोगों को पता ही नहीं होता कि variance क्यों ज़रूरी है और किस वजह से ज़रूरी है, ठीक है। It plays a crucial role, often unnoticed, in how we understand and interpret the data. Data का सेंटर हर कोई जानते हैं, एवरेज हो गई, मीडियन हो गया, मॉड हो गया, लेकिन डेटा का स्प्रेड कोई नहीं जानता। और अगर जानता भी होता है तो, तो वो क्या करते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ I Q R की तरफ देख लेते हैं, range को देख लेते हैं, and then they say okay that's enough for us. लेकिन जो variance है, this is also very important. क्यों? क्योंकि आपके पास variance की जो सिग्निफिकेंस है वो रियल वर्ल्ड इम्प्लीकेशंस बहुत ज़्यादा हैं और ये pivotal role in data universe हमें बयान करता है। अब इसको समझने के लिए हमें दो फॉर्मूले पहले समझने होंगे कि variance होता क्या है। हम हमेशा एक ही चीज़ देख रहे हैं स्प्रेड में, I Q R में हमने सेंटर वाला ट्वेंटी, अ, फिफ्टी परसेंट देखा था, range में मिनिमम से मैक्सिमम देखा था। अब देखते हैं variance किस तरीके से हम फाइंड आउट करते हैं। अगर variance का फॉर्मूला मैं लिखूं तो मैं यहाँ पे दो चीज़ें जो हैं इन्हें उठा के लाता हूँ लाइक this. अब यहाँ पे देखते हैं कि variance किस तरीके से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो variance is calculated by taking the average of squared difference from the mean, squared difference from the mean, ठीक है। For a population is it, it, it is denoted by sigma square and in a sample it's denoted by S square. Thus formula are slightly different. कैसे डिफरेंट है अब आप देखिएगा। अगर आप पॉपुलेशन का variance देख रहे हैं तो आपको ये वाला फार्मूला यूज़ करना है, और इसके अंदर क्या है, sigma square is equal to, यानी कि ये जो variance है is equal to summation of X I minus mu. Mu क्या है आपका जो मीन है, पॉपुलेशन मीन, ये है पॉपुलेशन का मीन, ठीक है, square divided by N. N क्या है आपका नंबर ऑफ एंट्रीज या number of data points in population, ठीक है। अब जब हम दूसरी तरफ जाते हैं, ये है हमारा सैंपल का, सैंपल और पॉपुलेशन का मैंने डिफरेंस आपको बताया था, इसको डिनोट किया जाता है स्क्वायर से। Summation of X I minus X bar, यानी कि this is called sample mean इसको हम बोलते हैं सैंपल का मीन, ठीक है। और इसको divided by N minus one करना है। एन माइनस वन क्या होता है, वी विल सी दैट। इसको हम डिग्री ऑफ फ्रीडम भी बोलते हैं। वी विल सी कि ये होता क्या है, but for now you need to be very careful कि दो फॉर्मूले हैं हमारे पास। अगर पॉपुलेशन का variance काउंट कर, अ, कैलकुलेट कर रहे हैं तो हमें ये फार्मूला यूज़ करना है, अगर हम यूज़ कर रहे हैं सैंपल का variance तो हमें ये वाला फार्मूला जो है उसे यूज़ करना है। और यहाँ पे X I are the individual data points, यानी कि ये जो मेरे पास एक कॉलम है, फॉर एग्जांपल कोई भी कॉलम है, इसका नाम मैं रख देता हूँ एक्स, तो इसका जो एक पॉइंट है, दो है, तीन है, चार है, ये जितने भी डेटा पॉइंट्स हैं इनको हम बोलते हैं एक्स ऑफ आई, यानी कि एक्स का पहला डेटा पॉइंट ये है, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये। तो हम क्या कर रहे हैं, इस फॉर्मूले के तहत variance को कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। और ये फॉर्मूला क्या बताता है कि आपने हर वैल्यू को माइनस करना है उसके मीन में से, फिर उसका स्क्वायर लेना है और उसको फिर सारे के सारों को आपने समीशन करके डिवाइडेड बाय उनके नंबर पे आपने डिवाइड कर देना है। और ये फॉर्मूला अक्सर औकात आप देखते हैं कि डिफरेंट जगहों पे बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, and then you can have a look, ठीक है, कि हो क्या रहा है। अगर हम कोई भी एक डेटा पॉइंट लिखें, से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ दो, तीन, चार, पाँच और छः, ठीक है। अगर ये यहाँ पे छः मैंने ये वाला डेटा पॉइंट मैंने लिख दिया दो, तीन, चार, पाँच, छः। अब इसकी जो पहली बात है ये सैंपल है, ठीक है, ये सैंपल है हमारे पास। तो हम देखते हैं कि सैंपल का जो variance है कैसे कैलकुलेट होना है। ये वाला फार्मूला हम यूज़ करेंगे जिसको मैं ग्रीन में डिनोट, अ, हाईलाइट कर रहा हूँ, और हम देखते हैं कि इसका मीन कैसे निकलेगा। दो जमा तीन जमा चार जमा पाँच जमा छः विच इज़ इक्वल टू दो तीन पाँच चार नौ पाँच चौदह छः बीस डिवाइडेड बाय पाँच। So this will be equal to five four ज़ा ट्वेंटी फोर। इसका हमारे पास क्या आ गया, जो मीन आ गया। मीन हमने लिख लिया four, which is X bar is equal to four. अब हमने क्या करना है, हर एक वैल्यू में से एक्स बार को माइनस करना है, ठीक है। लेट्स सी हर वैल्यू में से एक्स बार को कैसे माइनस करेंगे। ये एक्स बार है, पहली वैल्यू हमारे पास दो, दो माइनस एक्स बार क्या है चार, this is equal to minus two. फिर आता है हमारे पास तीन माइनस चार is equal to minus one, फिर आता है चार माइनस चार इज इक्वल टू ज़ीरो, फिर आता है जी पाँच माइनस चार इज इक्वल टू वन, फिर आता है हमारे पास, let me see, there is something wrong with this, just give me one second, मैं इसको भी सेट करके वापस आता हूँ इसी स्क्रीन पे।
ये अक्सर औकात ना पंगे करता रहता है। वन नोट जो है, just give me one second, one note वापस आ जा, केड़े कमी पै गए। Yes, now it's working, sorry for the interruption. अब हम जो इसका हमने मीन लिया था वो मैं पहले लिख देता हूँ। इसका मीन जो हमारे पास आया था वो है चार, तो इसको हम बोलते हैं x bar is equal to four. अब दो में से माइनस चार करेंगे तो ये आ जाएगा दो माइनस चार is equal to minus two, और अगर हम आहिस्ता आहिस्ता बाकियों में से भी माइनस करेंगे, तीन माइनस चार is equal to minus one, और अगर हम चार माइनस चार करेंगे इज़ इक्वल टू ज़ीरो, पाँच माइनस चार करेंगे is equal to one, six minus four करेंगे इज़ इक्वल टू टू। तो हमारे पास ये वाली वैल्यूज़ आ गई हैं माइनस करने के बाद, ठीक है। अब अगर आप गौर करें variance के फॉर्मूले के ऊपर विच इज़ हियर, तो हमने अब क्या करना है, हर एक वैल्यू का स्क्वायर लेके उसे जमा करना है। जमा कैसे करना है, सभी को जमा कर देना है हमने उसके अंदर। सो, अब आपने अगला काम क्या करना है, हमने S square is equal to, यहाँ पे आप क्या करेंगे, हमने यहाँ पे summation of X I minus X bar इसका square divided by N minus one, ठीक है। अब इसके अंदर वैल्यूज़ पुट करते हैं हम। अब आप मुझे बताएं कि अगर हम इसके अंदर वैल्यू पुट करते हैं समीशन करने के लिए तो हमारे पास क्या होगा, सभी को जमा करना है लेकिन उनके स्क्वायर रूट लेके। तो अगर इसका स्क्वायर रूट लूँ तो ये चार हो जाएगा, इसका स्क्वायर रूट लूँ तो ये वन हो जाएगा, ये ज़ीरो ही रहेगा, ये भी वन रहेगा, ये भी चार हो जाएगा। सो एट द एंड जो हमारे पास समीशन होगा that will be equal to चार जमा एक जमा ज़ीरो जमा एक जमा चार डिवाइडेड बाय पाँच माइनस एक। तो ये बनता है पाँच छः और चार दस डिवाइडेड बाय चार। तो this would be our variance अगर हम गौर करें। सो बाय द वे ये तो हो गया सीधा सीधा कैलकुलेशन का तरीका, इसको आप और भी सिंप्लीफाई कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि किस तरीके से variance जो है हमारा कैलकुलेट होगा ऑन पाइथन। और पाइथन के ऊपर variance कैलकुलेट करने का तरीका जो है वो बहुत आसान ही है। मैं यहाँ पे आपको जो कोड है वो डायरेक्टली दिखा दूंगा and then you can have a look कि किस तरीके से हमारा जो है वो कोड चलता है। जस्ट अ मिनट, मैं यहाँ पे आपको सबसे पहले इंपोर्ट करते हैं लाइब्रेरी। लाइब्रेरीज इंपोर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, इंपोर्ट नमपाई एज एन पी कर लिया। अब एन पी के थ्रू ही हम अपना variance जो है उसे कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे क्रिएट ए डेटा सेट, सिंपली हम डेटा सेट बनाते हैं जिस तरीके से बनता है हमारे पास D F is equal to N P dot A array. Array के साथ ही हम यहाँ पे अरे बनाते हैं one two three four five six, यही बनाई थी हमने वहाँ पे जो हमारे पास दूसरा डेटा सेट है, लेट मी सी, वहाँ पे हमारे पास थी two three four five six. तो हम यहाँ पे भी सेम बनाते हैं अरे अपने पास। तो यहाँ पे मैं कहता हूँ जी two three four five six, ये हमारे पास डी एफ अरे बन गई है, ठीक है। और अगर हम इसको देखें तो ये इस तरीके से two three four five six हमारे पास आ गई है। अब हम क्या करते हैं, मीन कैलकुलेट करने के लिए हम क्या करेंगे, नमपाई को भी यूज़ कर सकते हैं। Mean is equal to N P dot mean, और यहाँ पे हम डी एफ को दे देंगे तो ये हमारे पास इसका मीन आ जाएगा। variance निकालना है तो variance वार लिख के is equal to N P dot variance, ये हमारे पास लिख दिया हमने, ठीक है। variance लिखने के साथ ही आप डेटा फ्रेम दे देंगे। And now you can have a look, जो हमने यहाँ पे डेटा फ्रेम दिया है variance का, तो it can show you something like this. तो ये हमारे पास इसका आंसर आ रहा है कि डेटा फ्रेम के अंदर जो variance है हमारा कितना आ रहा है, ठीक है। सो इट्स वेरी सिंपल, आपने एन पी डॉट वार का जो है वो, अ, फिगर जो है उसको यहाँ पे रखना है and then it will be working fine. अब आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे एन पी डॉट वार हमने निकाल दिया, लेकिन हमने कोई भी डिग्री ऑफ फ्रीडम नहीं दी यहाँ पे, ठीक है। तो अगर मैं डिग्री ऑफ फ्रीडम वन रखता हूँ तो ये मेरे पास फ़ौरन से टू पॉइंट फाइव हो जाएगा। अब आप गौर करें, ठीक है, इसका मतलब ये है कि जब मैंने कोई भी डिग्री ऑफ फ्रीडम नहीं रखी तो इसने इसका पॉपुलेशन समझ के इसका variance निकाल दिया। अब मैं आपको लेके जाता हूँ वापस उसी चीज़ पे। यहाँ पे हमने अगर एन माइनस वन ना करें तो दस बाय पाँच कितना हो जाएगा, दस divided by five, this will be equal to two. तो अगर हम एन माइनस वन करते हैं तो this will be equal to two point five. यही डिफरेंस है आपकी इक्वेशन के अंदर जो मैं आपको दिखा रहा था, ये चेक करें तो आपको पता होना चाहिए कि आप सैंपल के साथ डील कर रहे हैं या पॉपुलेशन के साथ। तो ये आपकी पॉपुलेशन है, ये आपका सैंपल है। You need to be very careful when you are dealing with these things on Python as well, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम होती है अक्सर औकात लोग समझते हैं कि हमें कैलकुलेट नहीं करने आता, but they need to put some kind of degree of freedom. So D D O F one करेंगे तो आपके पास एन माइनस वन की बेस पे आंसर इसका आ जाएगा। This is how you can calculate the variance on, uh, on, on in Python. अब इसको भी मैंने बड़े अच्छे तरीके से यहीं पे डे सेवन के अंदर variance इन statistics के नाम से पूरे के पूरे आर्टिकल को यहाँ पे लिखा हुआ है, which is very easy to understand. और अगर आप गौर करें इस आर्टिकल के अंदर आप सिर्फ variance नहीं समझेंगे, आप variance की यूनिवर्स को समझेंगे कि किस तरीके से variance मेजर होता है, कौन-कौन से खसूसी हमें पॉइंट्स क्लियर करने हैं, variance एजुकेशनल सेटिंग के अंदर क्यों ज़रूरी है, ठीक है, और टेस्ट स्कोर के अंदर, फाइनेंशियल मार्केट्स के अंदर क्यों ज़रूरी है, विजुअलाइजिंग variance है, picture speak out thousand numbers, ठीक है।
तो आप क्या करते हैं, जब भी आप कोई विजुअलाइजेशन बनाते हैं कि तो उसका variance भी आप बना सकते हैं कि कैसे आपने देखना है, and then you can also check the role of variance in comprehensive data analysis, और एट द एंड आप इसका कंक्लूजन भी देखेंगे और ये चीज़ आपको और भी मास्टर कर देगी कि किस तरीके से आप variance को कैलकुलेट करके उसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो variance वही चीज़ है, फैलाव from, uh, actual, actually from data, uh, from the center of the data towards the right and the left side. ठीक हो गया जी, यहाँ तक क्लियर हो गया आपको। अब हम नेक्स्ट लेक्चर पे चलते हैं विच इज़ standard deviation.